Hello friends, welcome to our channel, जिसमें हम आपके साथ कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट Knowledge शेयर करते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, और वो है दोस्तों कि मोबाइल ट्रांजैक्शन से पैसे कैसे चोरी जा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको पता ही होगा अभी बहुत सारे लोग मोबाइल पे बहुत सारे ऐप्स डाउनलोड करते हैं, जैसे कि भीम पे का ऐप है दोस्तों, जैसे कि गूगल पे का ऐप है, बहुत सारे ऐसे बैंकिंग के, नेट बैंकिंग के ऐप रहते हैं जो मोबाइल पे लोग एक्टिवेट करते हैं और ज़्यादातर ट्रांजैक्शन वो मोबाइल से करना प्रेफर करते हैं। लेकिन दोस्तों, आपने कभी ये सोचा है कि मोबाइल के ट्रांजैक्शन का जितना अभी रेट बढ़ रहा है उतना ही उसका जो फ्रॉड होने का रेट भी बढ़ रहा है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों के बैंक के अकाउंट से पैसे गायब हो जाते हैं और उनको पता भी नहीं लगता है दोस्तों। तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों ऐसे कौन से तरीके हैं जिससे आपके मोबाइल जो ट्रांजैक्शन है दोस्तों वहाँ से पैसे गायब हो सकते हैं, और दोस्तों आपको कौन सी चीज़ों पे ध्यान देना है जिससे ये ऐसा जो होने वाली जो रिस्क है वो अवॉइड कर सके। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि आपने देखा होगा कि आप यानी लोग जो है बहुत सारे ऐप्स डाउनलोड करते रहते हैं दोस्तों, इंस्टॉल करते रहते हैं। कुछ कुछ ऐप तो ऐसे होते हैं वो कभी यूज़ भी नहीं करते दोस्तों, और वो फालतू में अपने मोबाइल में रखते हैं दोस्तों, और इसी का जो hackers जो है वो फ़ायदा लेते हैं दोस्तों। वो आपके मोबाइल में आपको ऐसा कुछ ऐप इंस्टॉल करने को एनकरेज करेंगे जो आप इंस्टॉल करने के बाद वो आपके मोबाइल से पूरा आपका पर्सनल डेटा जो है वो ले लेंगे दोस्तों। और कभी भी अगर आप अपने मोबाइल से भीम ऐप वगैरह का यूज़ करते हो दोस्तों तो आपके अकाउंट से पैसे डेबिट हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। और दोस्तों, अभी आप बोलेंगे कि कोई भी ट्रांजैक्शन करने से पहले ओटीपी आता है। अभी समझो आप कोई भी ई कॉमर्स के वेबसाइट से कुछ परचेस करते हो दोस्तों, तो आप बोलेंगे कि वहाँ से तो ओटीपी आता है, ओटीपी के बिना तो ट्रांजैक्शन होगा नहीं। लेकिन दोस्तों, हम आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ऐसी कुछ इंटरनेशनल वेबसाइट्स होती है दोस्तों ई कॉमर्स की साइट से दोस्तों, जहाँ पे अगर आपके क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड के डिटेल्स डाले गए तो वहाँ पे कोई भी ओटीपी नहीं लगता है दोस्तों, आपके बैंक अकाउंट से डायरेक्टली पैसे डेबिट हो जाएंगे। और ये जो hackers होती है, जो चोर होते हैं दोस्तों, online fraud जो करते हैं लोग, इनको ये वेबसाइट्स अच्छे खासे पता होती है। तो जैसे उनको आपका जो डेबिट कार्ड नंबर है दोस्तों वो मिल जाता है, वो फटाक से उन वेबसाइट पे जाके बड़ा अमाउंट का कुछ तो परचेस कर लेते हैं और आपके अकाउंट से जो क्रेडिट कार्ड से या फिर डेबिट कार्ड से बड़ा सा अमाउंट डेबिट हो जाता है और आपको पता भी नहीं चलता है। तो दोस्तों, आपको हमेशा ये इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि आप, आपको बहुत ज़्यादा बैलेंस आपके अकाउंट में रखना नहीं है दोस्तों। अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो दोस्तों तो आपको two, two way verification activate करना है। और दोस्तों, और ज़्यादा अगर आपके क्रेडिट कार्ड में बहुत ज़्यादा लिमिट की फैसिलिटी है दोस्तों, तो आप अपने बैंक को ज़रूर, आपके बैंक के संपर्क में ज़रूर हो दोस्तों कि आपका कौन से कौन से ट्रांजैक्शन करते हो, क्या क्या है वो आप अच्छे से ट्रैक किया करो दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों, बहुत सारे जो online fraud करने वाले लोग हैं दोस्तों, वो आपके सिम कार्ड का डेटा भी चुरा लेते हैं और डुप्लीकेट सिम कार्ड आपके नाम का बना लेते हैं दोस्तों, जिससे उनको ओटीपी मिल जाता है। ये सारी चीज़ें वो इस्तेमाल करते हैं दोस्तों। तो आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि और, और कई बात तो कुछ टाइम तो आपको फ़ोन भी आते हैं कि आपका सिम कार्ड वगैरह एक्टिवेट करना है, अपडेट करना है, तो उसकी वजह से वो आपको बोलते हैं कि नया सिम वगैरह ले लो।
तो दोस्तों अगर आपको कुछ ऐसा भी थोड़ा सा भी डाउट लगता है कि ये कोई तो फेक कॉल है तो आपको दोस्तों आपके नज़दीकी पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट करनी है दोस्तों। और आपके जो आपके जो सर्विस सेंटर है दोस्तों, जो मोबाइल का जो आपका सर्विस यूज़ कर रहे हो, कोई भी नेटवर्क यूज़ कर रहे हो, उनको भी आपको बताना है तुरंत कि आपके साथ ऐसा ऐसा हुआ है। तो दोस्तों आपको ये सारी चीज़ों से <clears throat> दोस्तों आपको सारी चीज़ें अवॉइड करनी है, जैसे कि कोई भी फालतू के ऐप आपके मोबाइल में डालने, और जो भी ऐप आप डाउनलोड करोगे दोस्तों अगर आप उसको यूज़ नहीं करते तो आप फटाक से अनइंस्टॉल करो। और ज़्यादातर लोग एपी के जो फाइल्स होती है वहाँ से भी ऐप इंस्टॉल करते हैं, वो अनसिक्योर रहती है दोस्तों। तो आपको इन सारी चीज़ों से बचना है। और दोस्तों यही ध्यान रखो कि आप जिस मोबाइल से गेमिंग वगैरह खेलते हो या फिर बहुत ज़्यादा दोस्तों आप ऐप्स वगैरह डाउनलोड करते हो दोस्तों, तो उस पर दोस्तों आप अपने जो बैंक डिटेल्स है वो डाला मत करो। आप उसमें ये आपको आपके लिए यही अच्छा रहेगा कि आप जो mobile banking के जो ऐप्स होते हैं दोस्तों वो मत यूज़ यूज़ करो। जिस मोबाइल पे आप ऐसे रिस्की चीज़ें करते हो तो आपको यही चीज़ें यही चीज़ों का ध्यान रखना है दोस्तों, जिससे आपको कोई भी फाइनेंशियल लॉस नहीं होगा और आपके रिश्तेदार और आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको भी ये बताना है। तो दोस्तों यही जो जानकारी थी जो आज हमने आपके साथ शेयर की है, हो सकता है ये जानकारी आपको जान के बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली हो। और इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पे हम आपके साथ बहुत सारा वैल्यूएबल Knowledge शेयर करते हैं। आपको हमारे चैनल पे दोस्तों हेल्थ Knowledge से लेके टेक्नोलॉजी Knowledge तक और करंट अफेयर्स से लेके जनरल Knowledge तक बहुत कुछ देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों हमारे वीडियो ज़रूर देखो। हमारे चैनल पे आपको वर्क फ्रॉम होम जॉब्स के ऊपर भी बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स पता चल जाएगी जिस पे आप काम करके घर बैठे भी अर्निंग कर सकते हो। तो दोस्तों हमारे videos रेगुलरली देखो रहो, हमारे videos को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और आप अपने लाइफ में तरक्की कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो में बस इतना ही था। जल्दी मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, कुछ और इंपॉर्टेंट Knowledge के साथ। अब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.